Radhe Radhe Sri Harivansh. आइए आज की लीला में प्रवेश करें। लीला चल रही थी अकथ कथा, जिसमें इला और श्रेया का आपसी वार्तालाप था। अब आगे जब श्रेया इला को यमुना तट पे ले जाती है, अब उसके आगे ठीक कहती है तू, इला खूब गहना कपड़ों से सज धज कर रहती थी। जब वह चलती तो आभूषणों की झंकार दूर से ही बता देती कि इला आ रही है। एक क्षण भी शांत बैठना उसके स्वभाव में नहीं था। कभी श्याम सुंदर अकेले खड़े दिख जाते तो वह चुपके चुपके पीछे से जाकर अचानक उनकी पीठ से पीठ सटा दोनों बाहों के नीचे से हाथ डाल उनके कंधे पकड़ लेती। वह पूछते, कौन है, छोड़। पर वह किसी प्रकार नहीं मानती। तब वह कमर झुकाकर उसे अपने सामने उलट देते। तो तू है इल्ली बंदरिया, वह कहते। और वह क्या कहा, मैं बंदरिया हूँ, इल्ली हूँ, मुझे मारा क्यों, गिराया क्यों, मेरी कन्नी उंगली को चोट आ गई। ऐसे झूठे दोष लगाती हुई वह ज़ोर ज़ोर से रोने लगती और कभी दोनों हाथों की मुट्ठियाँ बांध दनादन उनकी छाती में मारने लगती। थकने पर उसके हाथ थाम वह हंस कर कहते, चुक गया सारा वैर कि अभी कुछ बाकी है। वह खिस खिसियाकर उन्हीं की छाती में मुंह छिपा लेती। कभी आम, जामुन, अमरूद के किसी वृक्ष के पास उन्हें ले जाकर कहती, मुझे फल तोड़ दो अथवा मुझे कंधे पर चढ़ाओ, वह फल तोड़ूंगी। कभी वह उछल उछल कर फल तोड़ रहे होते तो उनकी शोभा देख ताली बजाती हुई कहती, श्यामजू तुम्हारी मालाएं भी उछल रही हैं, ये क्या तोड़ रही हैं। तोड़े हुए फलों की उपेक्षा करके वह जिद करती, तुम्हारे ये हार कंकड़ उछल उछल कर क्या तोड़ रहे थे बताओ, नहीं तो मैं खूब ज़ोर से रोऊंगी। मैं मैया से जाकर कहूँगी कि तुमने मुझे मारा है। क्या तोड़ रहे थे? तेरा सिर, झगड़ालू कहीं की। मेरा सिर कहाँ से तोड़ रहे थे बताओ, तुमने मुझे झगड़ालू कहा? वह रोने का उपक्रम करती हुई कहती। तंग आकर श्याम सुंदर उसका सिर एक हाथ से अपने वक्ष से सटाकर दूसरे से अपनी मालाओं को दूसरा सिरा उसके गले में पहना देते। ऐसे और कैसे निखट्टू कहीं की, वह हंस देते, बहुत खोटी है तू। अपनी बाहों में उन्हें बांध उन्हीं की छाती से नाक मुख मुख घिसते हुए कहती, और तुम तुम कौन अच्छे हो, चोर कहीं के।
उसकी बात पर दोनों ही खिलखिलाकर हंस पड़ते। कभी उनके कंधे पर चढ़कर वह जैसे ही डाली पकड़कर फल तोड़ने की होती, वह नीचे से हट जाते। वह पेड़ पर लटकती हुई चिल्लाती, मैं गिर जाऊंगी, मैं गिर रही हूँ, अरे मेरी मैया, दौड़ो, श्यामजू मुझे गिरा रहे हैं। ऐसे में श्याम सुंदर खिलखिलाकर हंसते, चिल्ला क्यों रही है री, फल तोड़ना, देख वह रहा बाईं ओर, थोड़ा हाथ बढ़ा, आहा कैसा पका पका मीठा मीठा आम है। वह चटकारे लेकर कहते, अकेली ही मत खा जाना ऊपर लटके लटके, नीचे लाकर थोड़ा मुझे भी चखाना। अरे रे छोड़ मत, गिरेगी तो हाथ पांव टूट जाएंगे, लंगड़ी होने पर कौन ब्याह करेगा तुझसे। किंतु जैसे ही उसके हाथ से डाली छूटती, नीचे गिरने से पूर्व ही वह उसे बाहों में झेल लेते। लगी तो नहीं, डर गई चूहिया कहीं की। वह गिरने के डर से दोनों हाथ गले में डाल उनसे चिपट जाती। जब वह उसे चूहिया कहते, वह अपने दांत उनके कंधे में गड़ाने की चेष्ट करती चेष्टा करती। देख, कंधे पर काटा तो दंश देखकर मेरी मैया तो कुछ कहे कि ना कहे, पर तेरी मैया तेरे कान ऐंठे बिना न रहेगी, ये समझ लेना, वह कहते। तो वह बड़े भोलेपन से पूछती, फिर कहाँ काटूं? क्यों, दांतों में खुजाल चल रही है क्या? काटना आवश्यक है? और नहीं तो क्या, फल तो तुमने खाने ही नहीं दिया। बताओ कहाँ काटूं कि कोई देख ना पाए। कुछ देर सोचकर श्याम सुंदर कहते, और तो जहाँ भी तू काटेगी कोई ना कोई देख ही लेगा, फिर तो तेरी खैर नहीं। कहीं कोई तेरे दांत ही नहीं तोड़ दे। एक स्थान है जहाँ कोई नहीं देख पाएगा, जानती है वह कौन सा अंग है? ऊ हू। इला ने नहीं नहीं में सिर हिलाया। इधर देख, ये कहते हुए उन्होंने अपने नवपल्लव सी अत्यंत सुकुमार लाल लाल जीवा तनिक मुख से बाहर दिखाई। इला ने दाहिने हाथ की तर्जनी और अंगूठे से उसे छुआ। जाने क्यों रोमांच हो गया। नहीं, उसने भारी कंठ से कहा, भोजन कैसे करोगे तुम, और पीड़ा होगी ना? पीड़ा तो तू जहाँ कहीं कटे काटेगी होगी ही। तब तू वचन दे कि कभी झगड़ेगी नहीं मुझसे।
नहीं, ऐसा वचन मैं नहीं दूंगी। तुम जब जब खिजाओगे अवश्य लड़ूंगी। तब मुझे भी कुछ उधार नहीं रखना। वह आम्रतरु मूल में बैठ गए। अबले, उन्होंने पुनः जीभ दिखाई। ऊहूँ, इला ने सकुचाते हुए कहा। फिर लड़ेगी तो नहीं? लड़ूंगी, लड़ूंगी, लड़ूंगी और सौ बार लड़ूंगी। तुम चिढ़ाओ तो मैं चुप बैठी रहूंगी क्या? तो फिर इस लड़ाई को भी उधार लड़ाई का लड़ाई को भी उधार मत रख। इला ने धीरे से अपना मुख बढ़ाया और नव किसलयी सी जिह्वा पर का अग्रभाग दांतों के बीच बिना दबाए ले लिया। उसकी देह में जाने कैसी झनझनाहट सी हुई और वह मूर्छित हो उन्हीं की गोद में गिर गई। इसी प्रकार खेलते खाते झगड़ते उसे कभी तनिक सा भी संकोच नहीं होता। तेरे अतिरिक्त अन्य किसी से उसकी घनिष्ठता भी नहीं थी। यों सभी सखियों से उसकी बनती थी। कभी तुम सबके साथ बरसाने जाती, वहाँ की सखियाँ अथवा श्री किशोरी जी कोई सेवा बताती तो उसे बड़ी प्रसन्नता होती। पूर्ण मनोयोग से वह उस सेवा को करती। एक बार ऐसे ही बरसाने गई थी। बसंत के दिन थे। फागुन का महीना। गिरिराज कुंजों की शोभा देखती हुई वह राधा निकुंज में चली गई। वहाँ रूपा बैठी मंजूषा से वस्त्र निकाल रही थी। उसे देखकर एकदम बोल उठी, इला, भली आई बहन, तनिक इन वस्त्रों को समेट दे समेट दे दो समेट दे समेट कर उन्हें इस मोटे वस्त्र में लपेट देना। राजकन्या आती होगी, उसे धोने के लिए देना है। एक हाथ में मंजूषा से निकाले वस्त्र लिए, दूसरे से उन वस्त्रों को पलटते हुए एक पीताम्बर रखकर उसकी ओर बढ़ाते हुए रूपा ने कहा, ये देख, श्याम सुंदर का उत्तरीय और ये। इस कक्ष में आते ही उसे कुछ अद्भुत अनुभव हुआ। मन प्राणों को विभोर कर देने वाली गंध, जैसे कैसी आतुरता, आह्लाद और मीठी पीड़ा का मिश्रण सा भाव हृदय को मथने लगा था। वह पीताम्बर हाथ में लेते ही उसकी विचित्र दशा हो गई। आंसू आंखों में समाते ही ना हों जैसे। देह रोमांचित अवश्य हो गई देह रोमांचित और अवश हो गई। उस उत्तरीय को कसकर हृदय से लगाए कराह उठी वह। वस्त्र समेटे या नहीं, कब घर आई, कैसे आई, उसे कुछ भी स्मरण नहीं रहा। इस घटना के पश्चात एक विचित्र बात और हुई।
जब जब वह अकेली होती और इधर यमुना पुलिन, कुंज, वन अथवा सूने घाटों की ओर जाती, उसे एक लंबी सी तन्वी किशोरी नेत्रों में गहरी पीड़ा उदासी लिए, आभरण रहित अंग, केवल एक सादी सी मुक्ता माल, हाथों में एक एक वलय, घुंघरू रहित नूपुर, सादा सा धानी रंग का परिधान धारण किए हुए गहन गंभीर भाव में डूबी, कभी घाट की सीढ़ियाँ चढ़ती हुई, कभी किसी सीढ़ी पर बैठी और कभी धीमे पदों से विचरण करती दिखाई देती। इला को आश्चर्य होता, ये कौन है, अकेली क्यों रहती है, इसे क्या दुख है? इसका परिचय पाने की उत्सुकता से वह उसकी ओर बढ़ती, किंतु समीप जाते ही वह पलट कर उसकी ओर देखती और इला धीरे धीरे छोटी होते होते उसी में समा जाती। एक दिन अपराह्न में इला इसी घाट पर चली आई। उसे इन दोनों इन दिनों एकांत सुहाने लगा था। वह किशोरी लाल रंग की बहुमूल्य पोशाक पहने वहाँ उस स्थान पर बैठी अपलक यमुना के गहरे जल की ओर देख रही थी। पांव दबाकर चलते हुए इला उसके पांवों के पास निचली सीढ़ी पर बैठ गई और धीरे से अपना दाहिना हाथ उसके सुकोमल पांव पर रखा। किशोरी चौंकी नहीं। उसने केवल दृष्टि घुमाकर उसकी ओर देखा। तुम कौन हो बहन? इतनी एकाकी क्यों रहती हो? कौन सा कठिन दुख तुम्हें सता रहा है? यदि मुझे कुपात्र ना समझो तो बताने की कृपा करो। वह किशोरी पुनः एक बार उसकी ओर शांत दृष्टि से देखकर मुस्कुराई। मैं इला हूँ, उसने कहा। इला चकित हो उसकी ओर देखने लगी और कुछ समझ पाए इससे पूर्व ही धीरे धीरे उसमें समा गई। इसी के साथ मैं वाणी को विराम देती हूँ। आगे की चर्चा हम कल करेंगे। तब तक के लिए राधे राधे, Sri Harivansh.